नमस्कार, भारत के पहले mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। इस खास न्यूज बुलेटिन में खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पीएम मोदी की अध्यक्षता में सर्वदलीय बैठक, जम्मू कश्मीर में हिंसा और कर्फ्यू को लेकर चिंता जाहिर, लोकसभा में प्रस्ताव पास, राष्ट्रीय सुरक्षा से कोई समझौता नहीं। चीफ जस्टिस की मोदी सरकार को फटकार, कहा एक साल में काउंटर एफिडेविट तक नहीं दे सके, क्या यहाँ कोई पंचायत चल रही है? परिवहन मंत्रालय पर लगाया जुर्माना। बीजेपी नेता तेवतिया की हालत में सुधार, गैंगस्टर की कांस्टेबल बीबी ने मुखबिरी का लिया बदला, मायावती ने अखिलेश से मांगा इस्तीफा, यूपी की कानून व्यवस्था पर उठाए सवाल। शाहरुख को America में रोके जाने पर मचा बवाल, बीजेपी कांग्रेस ने की मामले की निंदा, शिवसेना ने भी उठाए सवाल। Taslima बोली, गैर मुस्लिम का मुस्लिमों पर से उठा भरोसा। और कश्मीर में शब्बीर के शव को कब्र से निकालकर पोस्टमार्टम के आदेश दिए सुप्रीम कोर्ट ने, पिता ने हत्या का लगाया है आरोप, पुलिस के मुताबिक पैलेट गन से हुई मौत। एक महीने से ज्यादा समय से तनाव झेल रही कश्मीर घाटी के हालात पर शुक्रवार को सर्वदलीय बैठक हुई। बैठक की अध्यक्षता पीएम मोदी ने की। बता दें कि इससे पहले विपक्ष के दबाव के बाद सरकार ने राज्यसभा में कश्मीर पर चर्चा की थी। लोकसभा में कश्मीर को लेकर प्रस्ताव पारित किया गया है। इसमें कहा गया है कि राष्ट्रीय सुरक्षा और अखंडता को लेकर कोई भी समझौता नहीं किया जाएगा। बैठक में कश्मीर हिजबुल आतंकी बुरहान वानी के मारे जाने के बाद से जारी हिंसा और कर्फ्यू को लेकर चिंता जताई गई। भारत के चीफ जस्टिस टीएस ठाकुर ने शुक्रवार को केंद्र की मोदी सरकार को फटकार लगाई है। टीएस ठाकुर ने कहा कि केंद्र सरकार खुद ठीक से काम नहीं करती और आरोप जजों और कोर्ट पर लगाती है। टीएस ठाकुर ने ये फटकार परिवहन मंत्रालय से जुड़ी याचिकाओं वाले मामले पर लगाई है। इन याचिकाओं में सड़क हादसों पर केंद्र सरकार का पक्ष पूछा गया था, जिसका जवाब सरकार ने तीन जनहित याचिकाओं के बाद भी नहीं दिया। इन याचिकाओं की सुनवाई टीएस ठाकुर ही कर रहे थे। शुक्रवार को भी सरकार का कोई पक्ष न आने पर टीएस ठाकुर ने फैसला सुनाते हुए परिवहन मंत्रालय पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगा दिया है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने शुक्रवार को उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था की बदहाली पर टिप्पणी करते हुए कहा कि अगर मुख्यमंत्री अखिलेश यादव स्थिति को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं तो उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रदेश में कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज रही नहीं गई है। गौरतलब है कि बीजेपी नेता बृजपाल तेवतिया पर कुछ अज्ञात हमलावरों ने ए के फोर्टी सेवन से हमला कर दिया था। उनके काफिले पर अंधाधुंध फायरिंग की गई थी। तेवतिया के साथ उनके छह अंगरक्षक भी घायल हो गए हैं। उनका इलाज नोएडा के अस्पताल में चल रहा है।
बीती रात गाजियाबाद इलाके में अज्ञात हमलावरों ने बीजेपी नेता बृजपाल तेवतिया के काफिले पर हमला किया। हमलावर ए के फोर्टी सेवन राइफल से लैस थे और उन्होंने तेवतिया के काफिले पर अंधाधुंध करीब 50 राउंड फायरिंग की। इस हमले में बीजेपी नेता तेवतिया के साथ करीब छह उनके रक्षक भी घायल हो गए। अब पुलिस ने इस मामले में कुछ लोगों को हिरासत में लिया है, जिनसे पूछताछ के बाद मामला आपसी रंजिश का लग रहा है। हिरासत में ली गई पुलिस कांस्टेबल सुनीता के मुताबिक उसे पूरी प्लानिंग की जानकारी नहीं थी, लेकिन वो तेवतिया से बदला लेना चाहती थी क्योंकि उसी की वजह से उसके पति राकेश हसनपुरिया की मौत हुई। पुलिस सूत्रों के मुताबिक इस मामले में राजनगर में एक प्लॉट को लेकर रंजिश का मामला सामने आ रहा है। Shahrukh Khan के अमेरिकी airport पर हिरासत में लिए जाने की खबर जैसे ही आई, सोशल मीडिया पर फैंस ने गुस्से में देखे गए तो देश के तमाम दिग्गज नेताओं ने भी इस पर कड़ी प्रतिक्रियाएं दी। चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस या शिवसेना, सभी ने एक सुर में मिलकर इसकी कड़ी आलोचना की। अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री और बीजेपी के नेता मुख्तार अब्बास नकवी ने इस मामले पर कहा है कि धर्म मजहब के नाम पर अगर इस तरह किसी भी भारतीय को बार-बार रोका जाएगा तो ये किसी भी तरह स्वीकार नहीं किया जा सकता है। कांग्रेस के नेता राजीव शुक्ल ने कहा कि बार-बार अमेरिकी airport पर Shahrukh Khan को रोका जाना America की सुरक्षा जांच में खामी को दिखाता है। शिवसेना के संजय राउत ने शाहरुख मामले में कहा कि तीसरी बार अमेरिकी इमिग्रेशन में उन्हें रोका जाना बेहद चिंता की बात है। सिर्फ उनका नाम Khan होने की वजह से बार-बार ऐसा अपमान होना किसी भी तरह स्वीकार नहीं किया जा सकता है। हालांकि उन्होंने दूसरे तरीके से ये भी कहा कि Shahrukh Khan जैसी सेलिब्रिटी को स्वाभिमान दिखाना चाहिए और जिस देश में उनका बार-बार अपमान होता रहा हो वहां उन्हें खुद ही America ना जाने का फैसला करके अपने आत्मसम्मान को ऊंचा दिखाना चाहिए। Shahrukh Khan ने भारत को असहिष्णु देश कहा और फिर वो ऐसे देश बार-बार क्यों जा रहे हैं जहां इस तरह का असहिष्णु व्यवहार उनके साथ होता रहता है। उन्हें तो तय कर लेना चाहिए कि वो America की धरती पर कभी पैर नहीं रखेंगे। Bollywood सुपरस्टार Shahrukh Khan को एक बार फिर अमेरिकी airport पर जांच के लिए रोके जाने की घटना पर Writer Taslima Nasreen ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि शाहरुख को रोका जाना कोई बड़ी बात नहीं है, वे भारत में स्टार है, America में नहीं। Taslima ने लिखा, Shahrukh Khan को America airport पर रोका गया तो क्या हुआ? बहुत सारे मुसलमानों को अमेरिकी airport पर हर रोज रोका जाता है। Khan भारत में स्टार है, America में नहीं। Taslima यही नहीं रुकी, उन्होंने लिखा, सच्चाई यही है कि गैर Muslim अब मुस्लिमों पर भरोसा नहीं करते। Muslim आतंकी निर्दोष लोगों को मारते रहते हैं। लोगों को डर लगता है कि अगर आप मुसलमान हैं तो हो सकता है कि आप आतंकी हो।
जम्मू एवं कश्मीर में हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकवादी बुरहान वानी के मारे जाने के बाद हुए प्रदर्शनों में मारे गए शब्बीर अहमद मीर की मौत के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने उसके शव को कब्र से निकालकर पोस्टमार्टम और फॉरेंसिक जांच करने के आदेश दिए हैं। पुलिस के मुताबिक शब्बीर की मौत पैलेट गन से हुई, जबकि उसके पिता का दावा है कि शब्बीर को गोली मारकर उसकी हत्या की गई। पीड़ित की ओर से पेश हुए कपिल सिब्बल ने कहा कि राज्य को कड़ा संदेश जाना चाहिए और पोस्टमार्टम से ही पता चलेगा कि शब्बीर की मौत गोली लगने से हुई या पैलेट से। अब कोर्ट के आदेश के मुताबिक श्रीनगर में जिले के प्रमुख जज के देखरेख में होगी या कार्रवाई होगी और प्रमुख जज के सुझाव पर डॉक्टरों का पैनल पोस्टमार्टम करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने तीन हफ्ते में रिपोर्ट दाखिल करने का आदेश दिया है। सामाजिक कार्यकर्ता गिरीश बलूनी ने देश में विभिन्न शत्रु ऑनलाइन एग्जाम के खिलाफ एक जनहित याचिका डाली, जिसमें उन्होंने बताया कि सुदूर गांवों से आने वाले छात्रों को कंप्यूटर की नॉलेज नहीं होती है, जिसके कारण वो एग्जाम में पीछे रह जाते हैं और ऑनलाइन एग्जाम में बहुत धांधली होती है। इसी मुद्दे पर उनसे बात की हमारे संवाददाता निशांत राय ने।
एक तरफ भारत में जहाँ डिजिटल India की बात हो रही है, वहीं दूसरी ओर एसएसबी की बात करें, आरआरबी की बात करें या एसएससी की बात करें, सभी ऑनलाइन पैटर्न की ओर जा रहे हैं। ये बिना सोचे कि छात्रों का क्या भविष्य होगा, खासकर उन छात्रों का जो बिहार या ऐसे पिछड़े जगह से आते हैं जिन्होंने कंप्यूटर का केवल नाम ही सुना है, डिजिटल India तो दूर की बात है। उसी पर चिंता व्यक्त करते हुए हमारे साथ सामाजिक कार्यकर्ता हैं गिरीश बलूनी जी, जिन्होंने कोर्ट में पीआईएल दाखिल की। गिरीश जी, आपने क्या सोचा और किस तरीके से आपको एक कंप्लेंट्स मिली और इसके पीछे का उद्देश्य क्या है आपका?
हमने जब अखबारों में पढ़ा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के बारे में, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के बारे में, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के बारे में कि यहाँ पर जो है इन्होंने ऑनलाइन एग्जामिनेशन की व्यवस्थाएँ करी है, लेकिन जब देखा गया है कि जिन लोगों के पास पैंसठ परसेंट लोगों के पास कंप्यूटर वगैरह की व्यवस्था नहीं है, उनके यहाँ हो सकता है लाइट भी ना हो, वो ऑनलाइन कैसे एग्ज़ाम देंगे ये भी वो जानते नहीं हो। तो हमारा ये था कि equal rights have and have nots दोनों को equal rights and equal opportunity मिलनी चाहिए। तो उसको ध्यान में रखते हुए हमने सोचा कि जो लोग जिनके पास ये सुविधाएं नहीं है वो शायद इससे वंचित रह जाएंगे, और इसलिए हमने ये पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जो है दिल्ली हाई कोर्ट में किया है कि भाई हमको इस बात से कोई ऐतराज़ नहीं है कि आप ऑनलाइन करिए, लेकिन हमको ऐतराज़ इस बात से है कि आपको ऑफलाइन का भी ऑप्शन देना चाहिए।
इसके बाद कोर्ट का क्या डिसीजन आया और कोर्ट के, आ, आ, कोर्ट ने इसके ऊपर क्या कहा?
कोर्ट में जब ये पिटीशन हमारी सुनी गई तो कोर्ट ने हमको ये कहा कि थोड़ा शायद आप इसमें लेट हैं क्योंकि एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो हमने कहा इससे कोई मतलब नहीं है कि जब हमारे पास इन्फॉर्मेशन आई तो हमने आपके समक्ष हम लोग आ गए। तो कोर्ट ने तीनों डिपार्टमेंट को, government department, ministry of HRD को, और ये ministry of personnel and grievances को एंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को, तीनों को नोटिस इशू किया है और अगली तारीख उन्होंने तीस तारीख रखी है कि उस पर हम इस पर फिर से एक बहस करेंगे। और ये किस तरह से ये ऑप्शन जो है लोगों को जिनके पास ये मूलभूत सुविधा नहीं है, उनको ये किस तरह से ऑप्शन दिया जाए। पर एज ऑन टुडे उन्होंने कोई इस पर स्टे नहीं रखा है जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, पर ऐसा लगता है कि शायद कोर्ट विचार करेगी और इस पर एक्शन होगा।
आपने कहा कोर्ट विचार करेगी, इस पे एक्शन होगा। आप कोर्ट में गए इस पूरी समस्या को लेकर, आपसे कभी कोई छात्र इस तरीके से मिले जिन्होंने कहा कि वाकई उन्हें ये समस्या आ, आ रही है, या फिर आप किसी इंस्टीट्यूट के संपर्क में आए या कोई ऐसा अनुभव जिससे आपको पता चला वाकई ऑफलाइन इस देश में अभी बेहद ज़रूरी है, जबकि पैंसठ प्रतिशत लोगों के पास कंप्यूटर नहीं है, सब चीज़ें ऑनलाइन बेहतर हों ये बेहतर नहीं है।
हमारे पास जो हमने न्यूज़ क्लिपिंग वगैरह देखी है उसमें ये देखा गया है कि कई लोगों ने जिस ऑनलाइन एग्ज़ाम को जो है एक प्रोफेशन बना लिया है और वो छात्रों से जो है एक काफ़ी पैसा लेके वो बोलते हैं कि हम जो है आपकी इसमें मदद करेंगे, और इसके ऊपर शायद पुलिस ने भी रेड डाली है और जो ऐसे लोगों को शायद मेरे ख्याल से पकड़ा है जो कि सर्वर को हैक रखने की क्षमता करते हैं। और दूसरी बात यह है कि ऑफलाइन एग्ज़ाम में अगर मेरे मैंने सही जवाब दिए हैं तो मेरे पास एक विकल्प रहता है कि भाई मैं फेल क्यों हुआ, री एग्जामिन कर दो। ऑनलाइन में शायद मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है और ये बड़ा मुश्किल काम होगा क्योंकि हर आदमी जो है अपनी बात को जो है सर्वर के ऊपर डाल देता है।
तेजी से भागते हुए भारत में कई कमियाँ रह गई हैं। डिजिटल India की ओर हम जरूर जा रहे हैं, लेकिन डिजिटल India से होने वाली खामियों को कहीं ना कहीं हम दरकिनार कर रहे हैं, जिसका काफ़ी असर इन छात्रों के भविष्य पर पड़ रहा है, जिसकी चिंता गिरीश जी ने की और कोर्ट में पीआईएल दाखिल की। ये अलग बात है कि कोर्ट का फैसला क्या आएगा, लेकिन ये एक एकदम सराहनीय कदम है, खासकर उन पिछड़े इलाके से आने वाले छात्रों के लिए इसमें काफ़ी मदद होगी जिन्होंने कंप्यूटर का केवल नाम ही सुना है। कैमरामैन जॉन के साथ निशांत राय, मेट्रो टीवी, दिल्ली।
इस न्यूज बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। नमस्कार।